हेलो, cell solution वाला यूट्यूब चैनल में सबको स्वागत है। आज हम बात करेगा Nokia 3.1 Nokia T A दस सत्रह, इसका flashing कैसे कर सकते हो इसके बारे में आज का वीडियो। सबसे पहले आप लोग एक flash tool डाउनलोड करना ही पड़ेगा। sp flash tool है उसका नाम। उसका tool का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालेगा, उस उधर से आप लोगों को डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद एक्सट्रैक्ट करेगा, ऐसा एक tool मिलेगा। एक flash file भी चाहिए, उसका भी लिंक मैं नीचे डालेगा, आप लोगों को उधर से डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आप लोगों को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। उसके बाद आप लोग सीधा ये tool में अटैच बोल के एक सेक्शन है, उधर प्रेस करो। उधर प्रेस करके आप लोगों को फाइल किधर भी है वो, वो सेलेक्ट करके हमारा tool में ये लोड करो। उसके बाद आप लोग ये डाउनलोड में प्रेस करने का, ओके। उसके बाद आप लोग क्या करने का, हमारा मोबाइल का वॉल्यूम डाउन दबा के यूएसबी केबल अटैच करो। यूएसबी केबल भी लगाने का। उसके बाद आप लोगों को इधर नीचे एक रेड कलर का एक लाइन, ओ सॉरी, इधर एक error आ रहे हो, ये error कैसे मैं solve करेगा ये भी आप लोग ध्यान से देखो। ये error हमेशा आ रही हो Nokia का फ़ोन में, कोई सभी फ़ोन में आ रहे हो कोई ना कोई error. आप लोग ये प्रीलोडर फर्स्ट वाला फाइल अनटिक करने का, सेकंड वाला अनटिक करने का, थर्ड वाला अनटिक करने का, ये सबसे फर्स्ट सेकंड थर्ड ये तीनों फाइल अनटिक करके आप लोग डाउनलोड में प्रेस करो। उसके बाद आप लोग मोबाइल का वॉल्यूम डाउन में दबा के केबल अटैच करो, डाटा केबल अटैच करने का। डाटा केबल ओरिजिनल वाला डाटा केबल चाहिए। डाटा केबल में कोई ख़राब नहीं होना चाहिए, कोई डुप्लीकेट वगैरह नहीं होना चाहिए, नहीं है तो पोर्ट नहीं पकड़ेगा। अभी ये हमारा पोर्ट बन गया, ओके। अभी flashing शुरू हो गया। ये flashing करने के लिए मैं थोड़ा टिप आप लोगों को दिएगा। सबसे पहले ए, हमारा डाउनलोड करने का फाइल अच्छा होना चाहिए। उसके बाद आप लोगों को ये नेट इंटरनेट आप लोगों को स्पीड होना चाहिए। अगर कभी कट हो रहे हो ऐसा वाला नेट में फाइल अच्छा से नहीं मिलेगा। उसके बाद आप लोगों को यूएसबी केबल प्रॉपर होना चाहिए। फिर भी प्रॉब्लम्स आ रहे हो, प्रॉब्लम्स मतलब कोई कितना महंगा वाला कंप्यूटर है तो भी हमारा flashing को कभी-कभी सपोर्ट नहीं कर रहे हो, या ऐसा हो रहा है तो आप लोग दूसरा कंप्यूटर का भी हो सकते हो, इसका ऑपरेटिंग सिस्टम भी कोई ना कोई अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहे हो। इसलिए आप लोग दूसरा कोई कंप्यूटर में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम्स, अगर पोर्ट नहीं, पोर्ट का इश्यू ज़्यादा आ रहे हो, पोर्ट नहीं बनेगा, ऐसा आ, मुश्किल हो रहे है तो आप लोगों को एक काम कर सकते हो। आप लोगों को यूएसबी ड्राइवर कौन सा फ़ोन है आप लोग फास्ट करने के लिए ट्राई कर रहे हो, उसका यूएसबी ड्राइवर आप प्रॉपर चेक करो। उसके बाद आप लोगों को ये चेक करने का आपका यूएसबी केबल ओके नहीं है, ये देखने का। ये दो तीन फैक्टर हमेशा चेक करना ही पड़ेगा आप लोगों को। उसके बाद ये देखो ये अभी flashing हो रही है। flashing होने के बाद टिक होएगा, इधर टिक दिखाएगा। उसके बाद हम लोग मोबाइल चालू करेगा, उस उधर हज़ार एम बी के एक फाइल अपडेशन होना ही चाहिए। ये अपडेशन में भी आप लोगों को नेट स्लो है कुछ गड़बड़ है तो आप लोगों को फ़ोन चालू करने का टाइम logo ब्लिंकिंग करेगा, नहीं है तो रीस्टार्ट होएगा, ऐसा प्रॉब्लम हो सकते हो। आ, कभी भी सॉफ्टवेयर करने वाला कंप्यूटर में नेट प्रॉपर होना चाहिए, यूएसबी केबल ओके होना चाहिए, फाइल ठीक होना चाहिए। ये दो तीन फैक्टर आप लोग हमेशा ध्यान में रखने का। इतना करने के बाद भी हमारा सॉफ्टवेयर नहीं हो रहे, कोई कोई ऐसा भी हो सकते हो हमारा कंप्यूटर हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हमारे के लिए सपोर्ट नहीं कर रहे हो। ये तो हो गया, flashing हो गया। अभी ये देखो टिक मार्क करने के बाद आप लोगों को मोबाइल निकाल सकते हो। उसके बाद हम लोगों को चालू करके देखेगा इसमें क्या हो रहे हो। इसमें एक फाइल अपडेशन आएगा, ये अपडेट में मैं किया, अपडेट में थोड़ा टाइम आधा घंटा लगते हो। अपडेट करने के टाइम पे भी अच्छा बैटरी चार्ज होना चाहिए। बैटरी चार्ज नहीं है तो चार्ज में लगा के अपडेट करो। ओके, हम लोगों को फ़ोन चालू करके देखेगा। आज का वीडियो इतना ही है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, इसमें कोई डाउट वगैरह है तो नीचे कमेंट करके पूछो। बहुत जल्दी एक नया टॉपिक लेके आप लोगों को सामने ही आएगा। सबके लिए गुड बाय।